Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर। और यहाँ प्यारे प्यारे बच्चों हम लोग देखने वाले हैं कक्षा बारहवीं फिजिक्स यानी कि बोले तो भौतिक विज्ञान बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए। किसके लिए? 2022 के लिए प्यारे बच्चों। इस वीडियो में आप लोग को क्या मैं बताऊंगा, तो इस वीडियो में हम लोग बहुविकल्पी, अतिलघु उत्तरीय और लघु उत्तरीय प्रश्नों को कवर करने वाले हैं, जो कि अध्याय एक से टोटल नौ तक के प्रश्नों को हम लोग देखने वाले हैं। बहुविकल्पी एक नंबर का आता है, अतिलघु उत्तरीय भी प्यारे बच्चों एक नंबर का आता है। बात करेंगे लघु उत्तरीय, तो लघु उत्तरीय दो टाइप की होती हैं, एक दो नंबर के होते हैं, एक तीन नंबर की। तो इस वीडियो में तीन नंबर के हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न देखने वाले हैं, ठीक है। और ये सब जो प्यारे बच्चों प्रश्न है, यह आपके बोर्ड परीक्षा में हर साल रिपीट किए जाने वाले प्रश्न हैं, जो कि आपके बोर्ड परीक्षा में हर साल पूछे जा रहे हैं। केवल उन्हीं प्रश्नों को इस वीडियो में प्यारे बच्चों आपको उठाया गया है, बताया गया है, जो कि आपके लिए सबसे क्या है, महत्वपूर्ण है। सबसे पहले हम लोग प्यारे बच्चों बहुविकल्पीय प्रश्नों को कवर करेंगे। और इसका जो Pdf है, क्या है प्यारे बच्चों Pdf बोले तो नोट्स, वो कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं? आपका टेलीग्राम चैनल है SKM study, क्या है? SKM study से आप प्यारे बच्चों डाउनलोड कर सकते हैं। SKM study Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया गया है, जाके वहां से SKM study Telegram को फटाक से ज्वाइन करो। और आज का वीडियो लाइक टारगेट प्यारे बच्चों वन के, जी हाँ वन के एक हज़ार वीडियो लाइक टारगेट है। और मुझे पता है कि जितने व्यूज हैं उतने लाइक होंगे। और कमेंट भी प्यारे बच्चों आप लोग करिए कि हाँ हम भी पंचानवे प्लस लेके आएंगे सर, आपके साथ मेहनत करेंगे। और आपको डेली अब क्लासेस मिलेगी, किसकी किसकी मिलने वाली है तो डेली क्लासेस प्यारे बच्चों आपको बता दें, यहीं पे हिंदी की मिलेगी, इंग्लिश की मिलेगी, फिजिक्स की मिलेगी, केमिस्ट्री की मिलेगी और बायोलॉजी की मिलेगी। ये जो पांच टू है और एक मैथ भी है, तो इसमें से प्यारे बच्चों कुल आपको चार क्लासेस डेली देखने को मिलेगी। दो क्लासेस जैसे कि हिंदी और मैथ को, इसको प्यारे बच्चों एक दो दो तीन करके उसमें ही हम लोग जोड़ देंगे। लेकिन अब चार डेली क्लासेस आपको मिलने वाली है आपके SKM study YouTube channel पर। तो अब फटाक से जुड़ जाइए, अब देर नहीं करना बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अध्याय एक से नौ तक के प्यारे बच्चों प्रश्नों को देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहला प्रश्न आपके सामने है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न क्या है? प्रश्न ये है प्यारे बच्चों यहाँ पे कि वैद्युत वाहक बल ई, वैद्युत वाहक बल ई। अब आपको जब यहाँ पे ये चीज़ पढ़ रहे हैं तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि वैद्युत वाहक बल होता क्या है, वैद्युत वाहक बल का सूत्र क्या होता है ई का। का एक सेल प्रतिरोध आर के सिरों से जुड़ा हुआ है। यदि सेलों का या यदि सेलों का टर्मिनल विभवांतर वी हो तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। यानी कि वैद्युत वाहक बल ई का एक सेल प्रतिरोध आर के सिरों से क्या है प्यारे बच्चों, जुड़ा है। यदि सेल का टर्मिनल विभवांतर वी हो तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या होगा, two E minus V upon R या two E minus V into R upon V या E minus V into R upon V या फिर E minus V into R upon two V. तो यहाँ पर सेलों का जो आंतरिक प्रतिरोध निकल के आएगा वो निकल के आया प्यारे बच्चों E minus V, E minus V into R upon V, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा आपका, राइट हो जाएगा। यहाँ पर भी टिक लगा हुआ राइट का, ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, राइट, यानी कि सही हो जाएगा। ये जो प्रश्न है आपका यह बोर्ड परीक्षा सन 2014 और सन 2016 में पूछा गया प्यारे बच्चों ये प्रश्न है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर से जरूर तैयार ही कर लीजिए। मैंने जीरो से शुरू किया था क्योंकि जीरो प्यारे बच्चों अगर ना हो तो आपको बहुत हो बहुत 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 प्रॉब्लम हो जाएगी, इसलिए हम लोग शून्य से शुरू करेंगे, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है प्यारे बच्चों यहाँ पे, वैद्युत वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक निम्न में से कौन सा है। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है, अभी देखिए मैंने इसीलिए बोला ना कि जो शब्द आएंगे उनको भी हम इंक्लूड करेंगे, लेकिन वही चीज जो आपके बोर्ड परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। तो ये प्यारे बच्चों प्रश्न पूछा गया था किस सन में, सन 2019 और सन 2013 के पेपर में, कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है, न्यूटन प्रति मीटर, कुलाम प्रति न्यूटन, जूल प्रति कुलाम या फिर न्यूटन प्रति कुलाम। तो इसका प्यारे बच्चों राइट आंसर क्या हो जाएगा, न्यूटन प्रति कुलाम। क्या हो जाएगा, न्यूटन प्रति coulomb. Option number four, option number four right answer क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, न्यूटन प्रति कुलाम जो होता है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता किसे दिखाते हैं, कमेंट कीजिए अपना जो प्रश्न होगा उसका क्वेश्चन प्यारे बच्चों आंसर उसका कमेंट करेंगे कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई का मात्रक क्या होता है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई का मात्रक क्या होता है। कमेंट करिए फटाक से अपने आंसर को, हम भी देखना चाहते हैं कि आप लोग मेहनत कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न है यहाँ पे कि वैद्युत फ्लक्स का मात्रक है, वैद्युत फ्लक्स का मात्रक होता है वेबर होता है वैद्युत फ्लक्स का मात्रक, वोल्ट इंटू मीटर होता है, न्यूटन प्रति कुलाम होता है या फिर वोल्ट प्रति मीटर होता है। तो वैद्युत फ्लक्स का मात्रक मेरे प्यारे लाडलो क्या होता है, तो जो वैद्युत फ्लक्स का मात्रक होता है वह होता है आपका न्यूटन प्रति coulomb into metre square, newton प्रति कुलाम इंटू मीटर स्क्वायर होता है।
न्यूटन प्रति कुलाम, न्यूटन प्रति कुलाम इंटू मीटर स्क्वायर जो होता है क्या होता है प्यारे बच्चों, वैद्युत फ्लक्स का मात्रक होता है। इसका जो नोट्स है आप जैसे कि देखिए, एक पढ़ने का टेक्निक क्या होता है प्यारे बच्चों, एक पढ़ने का टेक्निक ये होता है कि जैसे जो मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे प्यारे बच्चों पढ़ा दिया ये फिजिक्स, तो फिजिक्स की ये वीडियो आई, इस वीडियो की कम से कम तीन बार देखें। कितनी बार देखें? कम से कम तीन बार देखें। उसके बाद जो हमारे द्वारा दिया गया नोट्स है टेलीग्राम या SKM study पर, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया है, वहाँ से दो बार पढ़ लेंगे, दो बार पढ़ लेंगे। तो जब थ्री प्लस टू का रूल लगाएंगे यानी टोटल फाइव का, तो आपको वो सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, याद हो जाएंगी। तो उस तरह से प्यारे बच्चों प्रैक्टिस करना है। क्या आपको प्रैक्टिस सेट भी करना है? क्या आपको प्रैक्टिस सेट भी करना है? क्या प्रैक्टिस सेट भी करना है क्या? अगर ये भी चाहिए तो कमेंट कर दीजिए, प्रैक्टिस सेट भी मैं आपका करवा दूंगा। प्रैक्टिस सेट भी क्या करेंगे प्यारे बच्चों, करवा देंगे, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है कि वैद्युत विभव का मात्रक है। वैद्युत विभव का मात्रक क्या होता है? जूल प्रति कुलाम, न्यूटन प्रति कुलाम, कुलाम प्रति जूल या जूल प्रति कुलाम। तो न्यू जूल इन, जूल इंटू कुलाम है। तो वैद्युत विभव का मात्रक क्या होता है? तो वो होता है प्यारे बच्चों जूल प्रति कुलाम होता है। जूल प्रति जो कुलाम होता है किसका होता है? यह वैद्युत विभव का प्यारे बच्चों मात्रक होता है। तो वैद्युत विभव का मात्रक क्या होता है? जूल प्रति कुलाम होता है। क्या होता है? जूल प्रति कुलाम जो है प्यारे बच्चों वैद्युत विभव का मात्रक होता है। अगला प्रश्न है यहाँ पे, प्रश्न क्या है? प्रश्न यह है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, वेबर प्रति मीटर, वेबर इंटू मीटर, वेबर। और प्यारे बच्चों पीडीएफ के लिए फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अभी जाके फटाक से टेलीग्राम चैनल है SKM study डाउनलोड कीजिए। वहां से आप प्यारे बच्चों आप टेलीग्राम से फ्री में जुड़कर लगभग कि पंद्रह हज़ार से ज़्यादा बच्चे फ्री में प्यारे बच्चों पीडीएफ डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। तो चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? वेबर प्रति मीटर होता है। वेबर प्रति मीटर क्या होता है? चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है। अब मैं आपसे बोला था ना कि अति लघुत्तरीय प्रश्नों को कवर करेंगे, जो कि आपका एक एक अंक का प्यारे बच्चों बोर्ड एग्जाम में आपका पूछा जाता है। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का अंतरराष्ट्रीय पद्धति में क्या लिखना है? मात्रक बोले तो यूनिट लिखनी है। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का अंतरराष्ट्रीय पद्धति में मात्रक क्या होता है? तो उस उत्तर क्या लिखेंगे? चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का एसआई मात्रक यानी कि अंतरराष्ट्रीय पद्धति में, अंतरराष्ट्रीय पद्धति में यानी कि इंटरनेशनल यूनिट, क्या होती है? न्यूटन प्रति एम्पियर इंटू मीटर या वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का एसआई मात्रक क्या होता है? न्यूटन प्रति एम्पियर इंटू मीटर या वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है। वेबर प्रति मीटर स्क्वायर होता है। ये चीज़ें प्यारे बच्चों नोट कर लीजिए, जो कि आपके लिए क्या होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। क्या होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। दूसरा यहाँ पे प्रश्न है, दूसरा प्रश्न क्या है? निम्नलिखित को वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र, वैद्युत चुंबकीय तरंगों को उनके तरंगदैर्ध्यों के बढ़ते हुए क्रम में लिखें या लिखो। किसको? रेडियो तरंग, गामा किरणें, एक्स किरणें या माइक्रो किरणें, या फिर क्या है प्यारे बच्चों, माइक्रो किरणें। तो उनके तरंग दैर्ध्यों के आधार पर यहाँ पे बढ़ते हुए क्रम लिखना है। तो सबसे प्यारे बच्चों कम तरंग दैर्ध्य किसका होता है वैद्युत चुंबकीय तरंगों में? गामा किरणों का, गामा किरणों का, फिर एक्स किरणों का, फिर माइक्रो किरणों का, फिर रेडियो तरंगों का। तो बढ़ते हुए क्रम में लिखना है, पहले गामा किरणें, फिर एक्स किरणें, फिर माइक्रो किरणें, फिर रेडियो तरंगे। अगर घटते हुए क्रम में बोल दे तो रेडियो तरंगे, माइक्रो तरंगे, एक्स किरणें और गामा किरणें, ऐसे आप लिख सकते हैं। अगले यहाँ पे तीसरा प्रश्न है। प्रश्न क्या है कि एक गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र लिखिए। एक गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र क्या होता है? तो गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन जो सूत्र होता है वो होता है N upon V minus one upon U, N upon V minus one upon U बराबर N minus one upon R, N minus one upon R. तो यह किसका सूत्र होता है? तो यह जो सूत्र होता है यह आपके एक गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश के अपवर्तन का सूत्र है, जो कि सन 2019 और सन 2018 के पेपर में बना हुआ प्रश्न है। तो हम जितने भी प्रश्न आपको देते हैं सभी के सभी पिछले साल से प्रश्न बनती हैं, जो पिछले साल के आए हुए हैं उन्हीं प्रश्नों को हम प्यारे बच्चों यहाँ पे जोड़ते हैं। अगला है मानव नेत्र की समंजन क्षमता क्या होती है समझाइए। यानी मानव नेत्र की जो समंजन क्षमता होती है उसे आप क्या समझते हैं, क्या होती है मानव नेत्र की समंजन क्षमता? तो मानव नेत्र द्वारा फोकस दूरी को समायोजित करने की क्षमता को समंजन क्षमता कहते हैं। मानव नेत्र द्वारा फोकस दूरी को समायोजित करने की क्षमता को समंजन क्षमता कहते हैं। तो समंजन क्षमता क्या होती है? मानव नेत्र द्वारा फोकस दूरी को समायोजित करने की क्षमता को समंजन क्षमता कहा जाता है। अगला यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्न है। आपसे बोला था कि लघु उत्तरीय प्रश्नों को भी कवर करेंगे, जो कि आपके तीन अंक के बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो लघु उत्तरीय प्रश्न प्यारे बच्चों क्या है? सबसे पहला प्रश्न है, सतत यानी कि अविरत स्पेक्ट्रम और रेखीय स्पेक्ट्रम में अंतर लिखो।
सतत अविरत स्पेक्ट्रम व रेखीय स्पेक्ट्रम में क्या लिखना है प्यारे बच्चों? अंतर लिखना है। तो एक तरफ हम लोग क्या लिखेंगे? सतत स्पेक्ट्रम, दूसरी तरफ क्या लिखेंगे? रेखीय स्पेक्ट्रम। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों सतत स्पेक्ट्रम पहला पॉइंट, फिर उसके बाद रेखीय स्पेक्ट्रम में दूसरा पॉइंट। सतत स्पेक्ट्रम में पहला पॉइंट क्या लिखेंगे? इस प्रकार के स्पेक्ट्रम में लाल रंगों से लेकर बैंगनी रंग तक के सभी स्पेक्ट्रम विद्यमान होते हैं। जो सतत स्पेक्ट्रम में क्या होता है कि इस प्रकार के स्पेक्ट्रम में लाल रंग से लेकर बैंगनी रंग, रंग तक के सभी स्पेक्ट्रम जो होते हैं वो आपके सतत स्पेक्ट्रम में विद्यमान होते हैं। अगर रेखीय स्पेक्ट्रम की बात करें तो इस प्रकार के स्पेक्ट्रम में काली पृष्ठभूमि पर केवल कुछ चमकीले रंगीन रेखाएं प्राप्त होती हैं, बल्कि सभी स्पेक्ट्रम विद्यमान नहीं होती। ये प्यारे बच्चों पॉइंट है, नोट कर लीजिए फटाक से। अगले पॉइंट में क्या लिखेंगे? अगले पॉइंट में लिख लीजिए, लिख दीजिए सतत स्पेक्ट्रम में कि इसमें सभी रंग एक दूसरे को चित्र में अतिव्यापित कर जाती हैं। किसमें? सतत स्पेक्ट्रम में। रेखीय स्पेक्ट्रम क्या लिखेंगे? स्पेक्ट्रामी रेखाओं की संख्या तथा तरंगदैर्ध्य केवल दिए गए तत्व पर ही निर्भर करती है। दिए गए तत्व पर ही क्या होती है प्यारे बच्चों? वो निर्भर करती है। अगला यहाँ पे पॉइंट बनेंगे सतत स्पेक्ट्रम में। इस स्पेक्ट्रम में रंगों की सीमाओं का निर्धारण कठिन होता है और एक ही स्पेक्ट्रम में इस स्पेक्ट्रम में रंगों की सीमाओं का निर्धारण सरल होता है। इसमें क्या होता है? सरल होता है। और इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों? बहुत ही कठिन होता है। तो ये पॉइंट वाला नोट कर लीजिए। अब यहाँ पे एक प्रश्न आपको देना चाहूँगा। इसका देखिए, इसका जो सोल्यूशन है, इसका जो सोल्यूशन है वो तो नोट्स के साथ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम में, तो जाके टेलीग्राम में इसका सोल्यूशन नोट कीजिए। लेकिन ये प्यारे बच्चों आपको होमवर्क के रूप में दे रहा हूँ और इसको लगाइएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और हर साल बोर्ड परीक्षा में आया हुआ है। चुंबकशीलता तथा वैद्युतशीलता में संबंध स्थापित कीजिए। म्यू जीरो का मान ज्ञात करो और सिद्ध कीजिए कि म्यू जीरो एप्सिलॉन जीरो बराबर वन अपान सी स्क्वायर। मैं इसका प्यारे बच्चों सोल्यूशन, क्योंकि ये पीछे इसका सोल्यूशन भी है, अगर मैं चाहूँ तो आपको बता दूं, लेकिन इसको होमवर्क में देना चाहता हूं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार आया हुआ है। और इसका नोट्स में प्यारे बच्चों पूरा डाटा दिया गया है, इसका जो डाटा है पूरा सॉल्व नोट्स में दिया गया है। और नोट्स कहाँ से, वो Telegram channel SKM study से आप डाउनलोड कर पाएंगे। पहले टेलीग्राम पर प्यारे बच्चों अपना एक आईडी बना लीजिए, फ्री में है, कोई पैसा नहीं है वहाँ पे, आप नोट्स वोट्स फ्री में पा सकते हैं अच्छी तरीके से, नोट्स वहाँ पे एचडी क्वालिटी में। इसलिए प्यारे बच्चों टेलीग्राम हम आपको दे रहे हैं, ठीक है ना। और वो जाके SKM study आप ज्वाइन कीजिए, लोगो एक जैसे हैं सभी के सभी, और वहाँ से प्यारे बच्चों आप डाउनलोड करिए। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद। और हाँ, लाइक जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को प्यारे बच्चों सब्सक्राइब करके रखें, बाद में चाहे अनसब्सक्राइब कर दें। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।